अब अपन ने इस सारे तो कड़ लिए थे अब अपने पास में अब सुसीर स्वर्वाद्यंत्र वह अपन को कड़ने से कोई और आया है तो उसको कनेक्ट कड़ लो भै कर देखता हूं कर दिया कि अगर ओपन कर लोंगे तो थोड़ा सा आसानी रहेगी मेरे को अब ने किया सबसे पर हमारे अधानी के तो आगया है हाँ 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 चलो सुशीर जो है स्वर्वाद्यंत्र है उन पर बात करेंगे ठीक ना तो कर देखता है अधानी के अधा आगया है एसे वार्दिंद्र जिनका प्रयोग होता है लकड़ी जातु से बनाएवे वह लोहा चांदी तांबा ंसा पितल इसके बनेए सुझे का कोछ भी नहीं बना हुआ ठीक है ना उन्हें टो आपकर लोग ले जाएंगे इसके और हाँ देने से इसको बजाया जाता है है कि ना कि हाँ देने से बजाया जाता है धमनी उत पर होती है तो उसको एरोफोनिक कहलाती है यह एरोफॉंट इसके अपर रह recent यह बनावा यह सुरह है नर्ड है कानी यह अलगोजा विलों के पावरी है पहली है मुड़ा है पुंगी है और दुरालिया है और बोली है यह सब केवल एक वारी नाम याद रखना है क्योंकि आपको यह पूछ सकता है वो कि बांस की लकड़ी से जो स्वर्व वाद यंत्र है वो कौन से हैं ठीक है ना इसलिए इसको ध्यान में रखना होता है कि कानी है अर्ड है यह नर्ड है ठीक है ना सुरई सतारा है बांसूरी है बोली है ठीक है अगर उसने कोई भी एक रख दिया और आपका पढ़ा हुआ नहीं है तो गल्ती होएगी ठीक है ना इस चीज़ के पर उपर बात करना है और मैटल से जो बने हुए है ठीक है उसमें भंगल है बर्गु है बाकिया है नागपली है कड़ना है तुरही है सिंगा है और मोर्चंग है अब जो सबसे इंपोर्टेंट जो है इसके अंदर नाम आपको पता होने चाहिए स सबसे इंपोर्टेंट जो है वह आपके पास में कौन से आ रहे हैं इसके धातू के अंदर जो अपन नौर्मली अपन यूज करते हैं बाकिया और तुरही ठीक है ना और तुरही ठीक है और मोर्चंग पर दबागे कोशन रहेगा लडाई के टाइम में ठीक है ना कई फिल्म है पुरानी फिल्म में देखा होगा ठीक है ना तो यह जो चीज है यह आपके नेसरगी है तो अपन बांस में लकडी वाले जो वुडल से बने हुए उन पर बात करते हैं कि कौन कौन से हैं तो इसके अपर अपन चले तो ली बासरी और बसरी यह सभी इसी के नाम है ठीक है ना प्राचीन है रीगी बदीवें उपनिशाद पुरान आदिस सब के अंदर इसका जिकर रहता है ठीक है अब यहां पर अपन को काम क्या करना है क्या चीज़ देखनी है वो ध्यान में रखो बांस की ने लिका है यह ने अभी नाम बोले थे सारे के सारे इसे ही आजाएगा कोंसे पार्ट है या बांस कितने टाइप की थी तीन ही बांस NIкиес के नाम रख़ देगा ठीक है यह जो चीज इसी सारे इसी टाइप से अभी अपन by करेंगे तो आपको पता चलजाएगा कि वो क्या कर रहा है गोट टेपिकल कोष्टन निढ पूछेगा आपसे केवल से कॉष्टे आपके पास में केवल जैसे अगर आपन बांसुरी की बात करते हैं। पुरानी यह सबसे पहले साइते के अंदर है और वग्वेद वगर नाम है ठीक है ना वह क्योंग से उसी से उल्जानी की कोशिच करेगा अब यहां पर आगे देखते हैं यहां की बात करते हैं सैना यह तो आप लोगों को पता ही है ठीक है सबसे सब अच्छी साउंड बनी जाती है सुरह सके और इसका दर जो होते हैं ओक'M यह कभी कोशन आया हूज है अब इसके साथ सानाय को नगारे के साथ बजाया जाता है कि नगाड़े के साथ बजा जाता है क्वालिटी कैसे आ रही है टीम की और अपने यूट्यूब पे बैस्ट है दोनों में अब यहां पर बिस्मिल्ला खाज हो थे सैनाई वादक थे 2001 में उनको भारत रतन से दिया गया था अब यह तो सभी को पता है अब बता तो है लेकिन अब 2001 को याद रखना है इता है थिकर ना भारत रतन मिला हुआ है लेकि दो जर एक का ध्यान में रखना है अपन को सुनगा यह सुनगा यह जो है वह है और सैनाई जो होती है वह अलगती अभी हाँ पर क्या हो रही है यहां पर इस्पेशली लकडी से बनी हुई है ओके अपनको कोई मतलब नहीं है कि सबसे बड़ी बात यह है कि रीड़ होटों से दबाकर फूक बार बजाया जाता है नक्सासी यंद्र कहते हैं क्योंकि नाट को यूज कर रहे हैं यहां पर यहां पर है पे खान मंगनिया यह इसके विश्पर्सिद सुनाई वाधक माने जाते हैं अब कोन-कोन बजा रहा है इसको वाधन-जोगी कर रहे है भील कर रहा है और यहां पर इसके दूसरा नफरी और तोटो नाम से भी इसको अंगित किया जाता है आपको इस्पेशली यह जो नाम है इनके और कौन बजा रहा है उस पर कंसर्ट्रेट करना है सतारा जो है सतारा के अंदर अपने पास में तो सनाई के समान है अलगोजा बांसुरी जैसा ही यह वादरियंत्र है दो बांसुरी वाला होता है इस्पेशली इसमें अलगोजा और सनाई तीनों वादरियों के समावेश हो जाता है जैसल मेरिक में भाट और मरू परदेश में चरवाव द्वारा बजाए जाते जो जैसल मेरिक में भाट अब यह आपको थोड़ा थोड़ा यानि अभी तक आपको पता चल गया होगा कि क्या किस चीज़ के अपर ध्यान में रखना है अपन को नर्ड है रास्तन के पश्मी रास्तन में चरवाव तो भोपों द्वारा बजाए जाता है ठीक है लकड़ी का बना हुआ होता है अब कलाकार जो है इसके भीर्य करना ठीक है ना किस कित्रप जाए जाएगा अल गोज़कर अलगोजा के ऑपर तो फर्टाफट नंगिया यह सबसे इंपोर्टेंट रहता है इसके अंदर साउंड अपने हवा वाले गंदर अलगोजा ठीक है ना अलगोजा वार्द है आपके पास में दो के साथ में है ठीक है अब दो पहले कौन सा था दो जिसके अंदर दो थी पहले कौन सा था दो थी ठीक है अब यह पूछ लेगा जिसके अंदर दो टाइप दो बांसुरी हवा थी ठीक है ना तो इस टैप से आप से पूछा जा सकता है ठीक है ना सिंपल से कोश्चन पूट करेगा वह ज्यादा को टफ पर कोश्चन नहीं होते हैं ठीक है ना लेकिन आपने क्या उस्टैप से देखा हुआ है उस रिसाप से देखते हैं सिंद्ध पर्देश में अलगोजा को बीन कहा जाता है कोटा बुंदी भरतपूर अलवट छेत्र मे यह इसलिए कोश्चन आते हैं इस पे इस पे अगर यंत्र पूछ रहा है इसी के उपर आसबस घूमेगा वह बैठके इसके बारे में आपको आँख बंद करके याद रखना ही पड़ेगा और कुछ याद करो या मत करो यह आपको याद रखना पड़ेगा इसके पर्मुक वादक रामनाथी चोधरी जी है काणी की बारे में बात करते हैं जैसे बाड़ में च्छेतर में चरवाओ द्वारा लोग काणी आकार के नड का छोटा पार्ट होता है बांसुरी बांस के दो टुकुडों को जोड़कर बनाई जाती है भी लोग इसका जाती है कोड़ी जाती के अंदर मार्ष्ट के समुद्री तटों के उपर आदिवाशन द्वारा बनाए जाता है मुड़ला जो है यह मुड़ी है सपेरो द्वारा सपेरो की पूंगी का परिशकत रूप मुड़ला कहलाती है साधानतिे काल बैल यह जोगी के गोजा थे हैं को सपेरो के पास में अब यह वी है सपेरो पास मुड़ला तो आपको यह अब यहां पर आपके पास मेल गया दो चीज़ें अब यहां पर पुंगी जो है अब उसके अदर पुंगी की जो यह है पुंगी खूब आती है यह जो है बीच की ठीक है ना वह लोकी है अब यह जो बीच का जो पॉर्शन होता है इसके अंदर खाली करके उसमें बनाया जाता है जाता है यह पुंगी खूब पगड़ने यह तो आप तुम लोग को पता ही है तो दो चीज़े बीच जो है बीच के नाम जो होते हैं पुंगी भी इसको कहेंगे तीग है ना और इस जगह पर पौश्चन रहा हुआ है इसक Year is he Ready Ohio गुरालियों गुरालियों की बात करें गुरालियों को यूज करते हैं गोडियू भी कहा जाता है इसको बांस का बाज़ा भी कहते हैं इसको अपने यह सारे के सारी जो चीज़े हैं आप ध्यान में रखना फिर है पावरी है पावी का जो है रास्तन के वांगड शेत्र के अंदर कथोडिया भील जाती परशलित के या पावरी जं को इसको इसके अंदर फिर नुमा यानि कि आकार का होता है मैंने इसकर फोटो दो रकी थी देखाए कर रहें यह भांग किया है तो इस पेसलिय। जो बजाने वाले जो चीज होती है स्कंदर इस टैप से जैसे बजा इस टैप से बनता है यहान है पर माउठ लगाके यह C टाइप का बनता है थीक है ना इस टाइप का होता यह झाए अंग्रेजी के सीनुमा होता है और सारंग देव सुसीर वाधयंतरों के सुमवे में पावा पावी का नामक वाधयंतरों के बाहन सुरी के ओके अपने ज़्यादा उसमें नहीं उरजना आपन को अब थोड़ा थोड़ा आउट लाइन पसको और वह मेवा तो मत्से पंदरियश मुझे बता है एक है च्षोटी बांसुरी कहते है के है आप कोई बता दो भाई मैं तीज़े थोड़ा लोग तो खाना खा रहे हैं लेकिन मैं थोड़ा पानी पी के काम चला दूँ कनिश हो गया है या वैसे फोटो लगा के गाया है भैर वेरी गुड़ वेरी गुड़ किताब पूछ के आया थे गया तुम लोग को ठीक है ना चलो यह कनिश्क भाई गायव है वह वह अधिए गायव है तो यह वाद्यंत्र कट्पूत्लियों को दिखाने वाले कलाकरों के वाद्यंत्र अब यह वाला जो है ना अब यह वाली खास बात रहती हैं कट्पूत्लियों नचाते समय सवादों को परगट करने के लिए ठीक है ना हाब बाब दिखाने के लिए साउंड नहीं निकालते थे चिप-चिप की ठीक है ना वह बोली होती है कि हाँ आगया भई आगया आगया है हुआ है कि ने किसी कोई नहीं आ रही तू माइक बंद कर रखाता था है हुआ हाँ कोई बात नहीं कोई बात नहीं हम तो ऐसे धूनते रहते हैं तो उसके बाद में क्या नहीं बिलकुल नहीं कोई आवाज ने तरी और तुम लोग यह जो बोलते हैं तो वह सब को सुनाई देती है मेरे को सुनादेती है तुम सबको सुनादेती है ना? ना हाँ ? तो बस सब बैस्ट चीज है क्योंकि जवाब देला तो ऐसा निये कोई मेरे तक ही पोँचे और दूसरे वाले शब सांद रहे ठीक है? हाँ यूट्यूबपे नहीं जाती है? यूट्यूब पर साउंड है नहीं दूसरा उसका रिस्पूंस देढ़ी नहीं सकता ना वो तो कियो चैटिंग काई काम है तो यूट्यूब तो चल रही है ना अपनी रूद मैंने देखी नहीं चल तो रही है ठीक है आ रही है अब मैटल से बना हुआ है कोई एक जिना हो रहा है क्या कैसे आवाज आई है हिसा वह स्वरूप आए है लेलिया ना फिरीक है मैटल बांकिया बांकिया पितल की चद्दत से बने वह बिगउच जैसा बनता है ठीक है ना और वर्का ना होने मारवाड़ी तो तुमौं को पता ही है ठीक है ना वो है तुरही की तरह सरगड़ा जाती के लोग इसको करते ह कि ना कित्तल की चधिर से बना हुआ होता है आप यहां पर तु रही कि अई जो है बाकियद किससे बन रहा है आ मैं पित्तल की चधर से बन रहा है दो और इससे पहले कोई कहें पित्तल आया था या कही sama एच से पकड़ लिए करो ऐख canal अब यहां पर है ना खफनी नागपणी फिल्में बहुत बंती थी अब पितल की पतली चदर से बनी हुई है अब वाजे सर्प की आकर्ती का होता है इसलिए नागपणी करता है अब यह पूछेगा कों सी आकर्ती किसकी थी इसकी वाजें अंत्र हो गया है अब आपने कपड़े पूरे पैंके पैठें करना है अब पितल की चदर से बना हुआ है करना तुरही से मिलता जुद्धा वाजेंतर है और यह चिलम की सकल में रहता है चिलम तो तुमने देखी है किस-किस ने देखी है किस ने देख किया है चिलम चिलम जो उंगली में रख के ऐसे सूंगते ना वह वाली जो धुआ भी निकलता है हाँ ने चिलम चिलम वह तो छोटी सी बात है लुपी मैं कियो तुमने देखी निती आपे देखिए तमने वह अपने वह इसके पास में वह ना क्या है जैंसकिते हैं हुआ है का कौक का का पीते दो कि पता नहीं चलते हैं को यह मतल सब यह ना बता देता हुआ है तुरही है पीने वाली चिलम यह आ करती है नियुक्ति यह तुरही है इस पर कोश्छन रहता है तुरही के समान नपर बड़ा गोमुखा कहलाता है, ठीक है, मद्दे कालब के यूदध के समय तुरही को बजाया जाता thing, यंत्र माना जाता .Thisoc यंत्र कूझा कहलाता है । थीक है बजाता थो सिंगह की तरह के थात्त से बना हुवा है, वाथ दूस Sum सिंगह के समाने होद भूंगल, tableo और रास्तान का सिंगा दक्षिन भारत में काब कहलाता है नेपाल में इसमें कुछ भी कहते हूं नेपाल की जरुत नियुपन को मोर्चंग जो है यह रहा मोर्चंग आपका मोर्चंग है लंगा वे आदिवाशी जो के द्वारा बजाये जाता है अब यह जो चीज बनी हुई है कैसे करती है यह मेरे को कोई बता सकता है कभी देखा यह मोर्चंग बजाते हुए किसे नहीं इसको साउड के हां यह मेरे माऊत यह पर हखते हैं हावा निकालते हैं यह जो चीज यह भी इस से इसको हिलाटें तो जो आवाज निकाल रही होति है यह निकालते है शेंड और उसकी साउड को इस से चैंज करते हैं उसकी ट्रिक्वेंसिज को कि फोटों पर लगाते हैं जैसे अपने माउथ मैं पास देखा निए तो एक जिने को प्रोग्राम के अंदर मैंने देखा था इसको ठीक ना और बैंड बाजे वाले में सबते हैं सिर्फ पर ऐसको है उसके ऐसको सबस een Portugal सब्सक्राइब है है फाली है बीच में शाउंड हा ये केवा निकालते तो उसके कहां से वाज आती है तो यह वाजयंत्र है यह और यूद के टाइम में धार में वाजयंत्र माने जाता था अपने आरती के टाइम में बजाते हैं इसमें तो कोई इतना प्रोलम वाली बात है मशक जो है मशक जो है आपके कहां पर बाता है नाथो जोगियों द्वारा बजाए जाता है मशक के अंदर है बोरे या गुबारे की तरह अपने उसको बनाते हैं वाजम बकरी की पूरी खाल होती है इसके अंदर उसमें पाइप्स रखते है और पिर हवा निकालते है तो अलग अलग उसके अंदर आवजें दबा के वह साउंड का प्रोसीजर है बस वह है पीलवारा च तो इसके अंदर है कामेचा के राजा है कमाल सकार खान है वपंग के जादूगर है जुरूप खान मेवाती है खड़ताल के जादूगर है सादिक खान है सुरनाई के वादक है पेपे खान है नगाड़े के जादूगर है राम किसन सोलंकी है पुसकर के परसिद तबला वादक है अमीर मौमद खान है परसिद सनाई वादक है चान मौमद खान और आठ बार सम्मानित हो चुके हैं वो ठीक उस्ताज जो है अपने अलादिया खां जो है पंडित गोविंदराब तांबी के इसके सिस्षे लिए में सके इसके में अब यह सारे साउंड के अंदर मॉंचन ज्याजा रहते में इस ध्यान में रखा न cioè ही यह सारे कि सारे हैं आपके जो और आप लोगों ने बड़े मन लगा के सुन लिया इस सब को ये बड़ी एक इस इसी कैपैसिटी आप लोगा इसे आप लोगों लिया कि आप लोगों ने इतनी चीपासिटी आप Τर संवाहर मां करें इन के कोशिंश कर लेतें के क送고 स्टरे तो अब देखते चलते कोस्टन में कौन-कौन राइड जीत पाता है आज कि अनिकेद किताब लेने चला गए आगए खुदों सींग जो है किस वाजनतर से समझता है है पकवातने पकवास ठीजट इने फोद्न ऑपखंवातने ऩॉनट शेंट-ले o जो है दक्षन पूर्वी इशा केंदर कोडांग और दक्षनी इश्टाइड केंदर तो मुझे वाले धोल कहलाते हैं यह ठीक है पक्षवाज अपने बात के थी कौन सा धोलग है ठीक है अलग अलग है यह दिख तो तेरे को धोलग जैसे रहा है लेकिन इसके अंदर जो गोट कल था ना अच्छा तो कल नहीं कल सारी बात हुई थी इसकंदर ठीक है अब यहां पर अगर अगर आपन दूसरा कोश्टन देखते हैं तो आप देखो अगर अच्छा किस वाजंदर का समंध्र नारत जीए इसके जूड़ा गया है अब यह तो पता ही है थीका ना सारंगी है एकतारा है रावन अस्ता है और जंतर है ठीक है अब आपका एकतारा जो है यह थीके ना यह थो पता ही अपन को सिम्पल सा है सेनी दम्रु वर पिनाग का परवरत किसको माना जाता है विश्णु बर्मा सिव महेश्ट हुआowym सेनी हैं دम्रु है और पिनाग् elf ॢूध किया सिव के पास है रहा ठिक है न आब यह चीज अपने मान नहीं पढ़ी थी ठीक है न मैंने का ना उस चीज़ को आपको उस चीज़ को किवल ध्यान में रखना है उसको यूज़ करना है कि कमायचा किस परकार के लोगवादती अंतर है ठीक है ना हाथ के अंगलिक से बजाए जाता है किस टैप का है कमायचा आपके अब यहां पर इसके जो परसित कलाकार जो है उनकी बारे में देख लो दपूखा मौरासी है मौमद हुसेन है नरायन जोसी है और दपूखा है यह आपके कम कमायचा के वादत हैं कि दूसरा है विस्व का प्राचिंत वादियंत्र कौन सा माना जाता है सब विस्व का और आंसर देख लोगे मेरे को पता है कि दम्रू संथ पिनाक रावन हत्ता ठीक है कि दम्रू ठीक है अब यहां पर है कि एक सारंगी जैसा होता है मुख्यते मंग्निया लोग गायक वे नागपंति सादू बजाते अलवर भरतपूर भर्थरी जोग्यों द्वारा किस पर का सारंगी बजाए जाती है गुज्रा सारंगी जोग्या सारंगी और जड़ी सारंगी जोग्या सारंगी जोग्या आ गया नाम तो अपने अब है तत वाद्य तंदूरा अन्य किस नाम से भी जाना जाता है अब यह सारों के नाम आते हैं मिवाड के रावल भाड जाती कि लोग रमतों में मुखे तक क्या बजाते हैं रावाज बजाते हैं अब यह जो चीजे थी पहले अपने एक लाइन के अंदर छोड़ते वह जा रहे थे मैं बार बार यह आपको लोगों को बता रहा हूं कि अ अपने खलके से में निकाल के चले गए थे पॉस्चन तो इसी पर है तीक है ना आपको कहा करना है कि किस जगह पर है कौन बजा रहा है और किस प्रोग्राम में बज रहा है तीक है ना और कौन सा टाइप है कि फॉर्मेशन के उपर वो नहीं जाएगा किस लकड़ी का था रोहिडा का था उसका था उसका था तो कोई एक जो पर्टिकुलर है उनके उपर ध्यान में रखना है तुम्हें एरिया जरूर पूछता है वो तार वाले वाद जो हैं कौन-कौन से है सारंगी है तंबूरा ह यह सारी के सारे कि कहा पूरा पता होना चाहिए तो क्या चीजैं अब आगे चलें अपने निम्रे से कौन सा वाजन से तत्वाद है जंतर रबाव गुजरी उक्सभी अब यह सारे जंतर रबाव गुजरी जंतर क्या था भाई कैसा था जंतर कि दो चार कि दो चार क्या थे उसमें कि दो चार कि दो तिन थे जंतर पोटो कल देखी थी अपने कि याद आ रहा है कि कुछ कहीं पर भूले बिश्रे संगीत के अंदर चंग जैसे ना चंग अरे भाई चंग तो हो जी नहीं सकता था ना तत्वाद है कि देवनाराण के फ़र्ट किताब इसलिए तो कहा था तुम्हें नकल अच्छी तरह से मारा करो अपने अब पास एक भुख रख लो है अहीं गया तो यह अपके पास में जोग्यों का परभूख वाजय अंत्र कों सारंगी लोग निमन से किस वाजय अंत्र को बजाते हैं अलवर जाती के रहा वह भपंग बजाते हैं कि कल अपने बफंग की थी एक तारवाद ये अंदर होता है इसके अंदर किस सुसीर वाद के अंदर नफीरी है अभी अपने बात किया था नफीरी की ठीक ना सैनाई गई यह सारे आईवेस कॉस्टन से हैं जा तुम लोग अभी मेने नफीरी के अपर टिक लगा के गया था तुम लोग ने गोर ही नहीं किया था ना कैसे कोई होगा आज परोश्य आ जाता ना कोई वाज तो को थेकिन ना नफीरी सब्द का प्रयोग मुस्के राश्तन के किया जाता जबकि सनाई सब्सका प्रियोग भारत में परज लेते हैं कि सिंपल सी चीज़ है तो आपको यह चीज़ें इस तैब से ध्यान रखना है जहूर खान है मेवाती है उमर फारुकी मेवाती किसके लिए वादक है किसके वादक है यह वपंग के लिए भपंग के लिए के लिए हैं और सबसे जाएज़ नजीकी आपड़ारमभीक रूप माना जाता है वह उतला संतूर ठीक है ना तो मैंने दोनों चीजे रहा दी कोश्चन में तो संतूर था नहीं ठीक है ना बपंग आया लेकिन जो इसका वीना का सबसे ज़्यादा जो नजदिकी है वो है संतूर ठीक है संतूर की उत्पर संतूर कैसा था दो चार अलग अलग होते हैं चार का भी बनता है दो का होता है वैसे नॉर्मली नॉर्मली दो होते हैं उसके बीच में होते हैं ठीक है ना और चार भी होता है लेकिन दो होते हैं नॉर्मली ठीक है संतूर पहले देख लोग कैसा होता है है संतूर को बता सकता है का संतूर वीमा कैसे हो तो पता हिए ख Zwaring히त आर्स लियुक्त कर और संतूर कैसा होता है हाँ हाँ देख लिया ना ऐसे देख लिया करो वेरी गूड वेरी गूड वेरी गूड आँ आँ ऐसे वाइरिंग के कारण से वाइरिंग जो अतनी ना उसके अंदर लाइनिंग होती है उसके साथ बना हुगा है उसका वो बड़ा पार्ट मैंने वो कीज भी कही थी कि मैंने पूराने फिल्मों के अंदर संतूर बहुत जाल दिखाए देता है अब तो सारे के सारे डिजिटल हो गया ठीक है ना तो कोंसा वाद यंतर आधे कटे नारियल की कटोरी पर खाल मढकर बना जाता यह बतादो भाई अब यह मैंने उठने निदी पूछ रहा हूं है राम से हार कोंसा वाद यंतर आधे कटे ना रावन हत्ता एक जिना तो और आगे जुरुल नहीं है एक जिना आगी साहिक है तुसारे तीक है रावन हत्ता ठीक है यह होता है कि लोहे का मोर्चन किस परकार का वाद्य अंतर है पूच है थिक्शार है ठीक न और सुसीर हो गया और और उसे बजाए जाता है एक लोग वाद्य आतर का समझ निवे त्म में गोर कीजिए यह शनाय जासा होता है इसे डोली लंगा जाती दौरा विवाव में बजा जाता ह इसे गीला करकर बजाए जाता है निमने को सा तत्त ठीक ना अब यहाँ पर है आपके पास में ठीक ना यहाँ पर है भांसूरी है धोलक है चंग है और सुरनाई है ठीक ना अब एक अब एक वरे गोड़ी यह वारी बात होई है यह यह बात होती है अब मजा आया ना पहले अमेशा पहले दुद्ध बाकी है उनको करोगे ना तम मजा आता है असलिए में पढ़ावा बच्चा है यह ठीक ना अब आप हैं यह निर्सि नहीं हा कि यह होती है मजा इसी चीजश आता है कि यह आइसे और आसे पता हैं लेकिन पो तीना ये कि वह आंसर पास उसको बदलते रहते थे उसको बदलते रहते थे उस्ताद सतीष चंद्र है दुकाली नामक वादर मुखे ते कौन बजाता है लंगा जाती भील जाती मंगनियार जाती और मेना जाती अनिकेश भील जाती चलो भील जाती इसमें भीमराज भील और काली भाई है दुकाली वादक के अंदर काफी पोपुलर है यह और लंगा और भील जाती दोनों बजाते इसको लाजे में सुसीरवाद में सर्व से सबसे सुरीला और मांगलिक वाज़क किसको माना जाता है सेनाई को बांसुरी को अलगोजा को रामन अध्या को सबसे सुरीला और मांगलिक वाज़क को सेनाई है बांसुरी है अलगोजा है और रावन हता है कि अब बटक रहा है कहां कहां बटक गया है वह तो ठीक है लेकिन बच्चे और भी है हाँ बताओ भाई कि है तैन आई है ठीके ना और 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 सबको अपनी अपनी चीजी लगती है ठीके ना कि अब बांसुरी तो हीरो मूवी बता बना बजाता है कुछ लोग सेनाई को सबसे अच्छा मानते हैं क्योंकि मदूर तिखन धवडी के करांद से उप्तुक्त अप्सरों पर क्यों क्या जाता है अनुस्ठानों साधियों तिवहरों सास्ते संगीतों अगले में क्या जाता है और अन्य सुसीर वाद्य अंतर जो है जिनको अच्छा माना जाता है ठीक है ना सुलेंगा है कुंगी है क्या है सनाई और नाक्सुर्ण में है जाणाए बांसुरी जैसा वह अंतर है एक लोक वाद का समझने में इसे कफन को पढ़िए ठीक है ना एक लोग वाज के समझ में निम्त कफन को पढ़िए यह एक सुशीत वाज है इसे काल बेलिया सांप को मुईद करने के लिए बजाते हैं इसे बीन भी कहते हैं ठीक है ना करना भील किस वाज के परसिद्वादक हैं ठीक है ना नड के मोर्चंके सतारा और कड़ना करना भील जो है कि दिख रहा है गया है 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 कि अच्छा ठीक है ना वर्गु किस परकार का वाज है भी है सुशीर वाज इसके अंदर है अपन अब इसको ले जाते हैं अपर तोड़ा सांप कि पितल से बने किस सुशीर वाज को रण भेदी भी कहा जाता है सतारा है भूंगल है म्रदंग है उक सभी है इसकों सावाद है एक अनवनद वाद है ठीकिना और निंद में से कौव सा वाद अवनद ताल वाद नहीं है ठीकिना तालवाद नहीं है जांज नहीं है अपने पहले स्टार्टिंग किती जांज से तो अब जो कोश्चन आए इतना ही है अब जो कोश्चन आए और जो अपने पढ़ा दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है पहले पढ़तो लोग कोश्चन आए वो तो मैं सारी चीज़ें कराता हूं हाँ यह तो चीज़ें साथ ही चलती है निकेत को पता है कोश्चन तो चलते ही अपने साथ तो तू भी तो रहा था एक मैने तो रही था तो उसे इसाफसे अगर आप देखा जाए पता तो है कोश्चन के साथ सत कराएं इससे अपन को यह पता रहे पिपर कैसे बनता है गाड़ी चलाना और गाड़ी को सीखना दोनों अलग लग होते हैं वही चीज़ यहां पर है तो कल किसकी बात करें कल अपन क्या चीज़ लें लोग देवता ले लोग देवता लेगा उसके अंदर यह आएंगे वह साथ चलो कोई टाइम पिरेड पूरा हो गया ठीक है ना मिटिंग इस एंड हो गई मेरी टीम की तो यूट्यूब में चल रहा हूं अभी तो कल अपन इन दोनों में से कोई एक ले लेते हैं ठीक है ओके बाई बेटा स्विट ड्रेम्स बाई बाई बेटा स्विख झालो क हो जाएंगे चलो कि आएंगे बाचे घटाब्स